नमस्कार साथियों, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। एक तरफ बहुत सारे लोग जीवन की आर्थिक परेशानियों से रोजाना जूझते हैं और दूसरी तरफ जैसे ही मंदिर मस्जिद, ज्ञानव्यापी, ताजमहल का मामला आता है तो लामबंद हो जाते हैं। इन्हीं सब मुद्दों पर बातचीत करने के लिए ऐसा क्यों होता है, हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी ऑनिंद्यो चक्रवर्ती। तो सर, आपसे पहला सवाल यह है कि कल मैं ऑटो से आ रहा था तो ऑटो वाले ने कहा कि जब मंदिर तोड़ दी, जब मस-, मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई है तो मस्जिद भी टूटनी चाहिए। और जब मैं अंत में उतरा तो उसने कहा कि भैया, जितना मैं कमाता हूं पैसा उससे ज्यादा मैंने कर्ज लिया है। मेरा बेटा इंजीनियरिंग की पढ़ाई पढ़ रहा है, एक बेटा फिजियोथेरेपी की पढ़ाई पढ़ रहा है, उस पर मेरा पैसा लग जा रहा है। और ऐसे तमाम उदाहरण मिल जाते हैं। लोग इन सारी मुद्दों पे जिस पे वो परेशान हैं कभी नहीं कहते, लेकिन जो एकदम अलग हैं उस पर एकदम लामबंद हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है दरअसल?
क्यों पहली बात है अजय, ये क्या अलग मुद्दा है, इसको बोलना शायद हमारे लिए सही नहीं होगा, क्योंकि अगर लोगों को ये मुद्दा इम्पोर्टेंट लग रहा है, इसका मतलब उनके लाइफ में जिससे जिस तरीके से उनकी आइडेंटिटी बनती है, उसमें ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है। चाहे मंदिर मस्जिद हो, कहीं पे जात पात की बात हो, कहीं पे पाकिस्तान इंडिया हो, तो वो एक मुद्दा है। इसके बारे में हम ये नहीं कह सकते कि ये नहीं है, क्योंकि आप सोचिए कि आप कह सकते हैं कि नेशनल मूवमेंट क्यों हुआ, है ना, क्योंकि नेशनल मूवमेंट के टाइम पे अगर लोगों ने अपनी नौकरी छोड़ के वो किसी बिल्कुल आज़ादी से पहले अगर लोगों ने कोई बैरिस्टर था, कोई कहीं पे नौकरी लगी हुई थी, सुभाष चंद्र बोस आईसीएस बनने वाले थे, वो नहीं लेकर आ गए ये लड़ने, तो क्यों? वो आइडेंटिटी की लड़ाई है ना, क्योंकि उनको लगा कि मैं पैसे कमा लूँगा, मेरे दिनचर्या अच्छी से तरीके से गुजर जाएगी, लेकिन जो मेरा आइडेंटिटी है, मेरा जो सत्ता, मेरा अपनापन जो है, वो अफेक्ट होता है इंपीरियलिज्म या कॉलोनियलिज्म से, है ना। अब बात यह है कि हमारे देश में नेशनल मूवमेंट, कुछ देर पहले आप ही से बात हो रही थी ना, जब मैं थोड़ा सा डाइग्रेस कर रहा हूँ, आप ही ने कहा था कि आप जब तक स्कूल में पढ़ाई कर रहे थे, आपने जिस तरीके से इतिहास सीखा था, आप थोड़ा दर्शकों को वो थोड़ा आगाह कीजिए ताकि दर्शकों को पता चले ये आज की बात नहीं है।
हम लोग जैसे उत्तर भारत से हैं, बिहार और उत्तर प्रदेश में हमारी पढ़ाई हुई, वहां पर हमने ये देखा कि बहुत सारे लोग अपनी पूरी 10वीं और 12वीं क्लास की परीक्षा में मैथ साइंस पे फोकस किए हुए हैं। सोशल साइंस पढ़ाने वाला कोई है ही नहीं, मतलब उस पे हम लोग तवज्जो भी नहीं देते हैं और परीक्षा के 10 दिन पहले, 15 दिन पहले कुंजी लेते हैं और उसके अनुसार से अपनी पढ़ाई करके पास करते हैं। ये तो हमारे सामाजिक विज्ञान का एक ढांचा होता है जिसमें कहा जाता है कि ना भाई, इस परीक्षा ये विषय पढ़ के आपको नौकरी नहीं मिलने वाली, आपको पढ़ना अंग्रेजी पड़ेगा, ये सारी चीजें पढ़कर ही आप आगे जाएंगे। तो ये जो माहौल बन-, बना है, और, और उसके बाद हम देखें कि अगर आज का माहौल देखें, इंटरनेट की दुनिया पे देखें तो इतिहास पढ़ाने वाला है, भूगोल पढ़ाने वाले भी लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, ये सारी जानकारियां हैं भी, लेकिन ये लोग देख भी रहे हैं।
आप दिल्ली में किसी स्कूल में जाते तो आपको ये नहीं कहा जाता कि मुसलमान बाहर के हैं, लेकिन कहा जाता हाँ इस इस शताब्दी में वो आए, वो भारत में उन्होंने अपना मुगल साम्राज्य या दिल्ली सल्तनत ये सब उन्होंने बनाया। और देखिए कि राणा प्रताप ने उनके खिलाफ वो लड़े थे और औरंगज़ेब बहुत बुरे थे, शिवाजी बहुत अच्छे थे। ये नेशनलिस्ट या हिस्टोरियोग्राफी जिसको हम कहते हैं, नेशनलिस्ट इतिहास लिख, जो लिखा गया है हमारे देश में, वो इसका हिस्सा है, है ना। तो आपको संघ के स्कूल में जाने की जरूरत नहीं है, आप एनसीईआरटी पढ़ लीजिए, आपको यही मिलेगा। और कम से कम हमारे टाइम तो ये हर वक्त था, इससे हमारी आइडेंटिटी जुड़ी हुई है बहुत। आपने बचपन में कभी अमर चित्र कथा पढ़ा होगा, मुझे पता नहीं आपके टाइम तक शायद गायब हो गया होगा। हमारे टाइम पे अमर चित्र कथा बहुत पॉपुलर होता था और हम लोग सब खरीदते थे और एक्सचेंज करते थे, है ना। और उसमें जो हिस्ट्री हमें सिखाई जाती थी, अमर चित्र कथा से जो है मैंने हिस्ट्री सीखी है, उसमें साफ है कि अकबर द ग्रेट, अकबर बहुत अच्छे, औरंगजेब बहुत बुरे, हुमायूं बिल्कुल फेलियर, बाबर थोड़े से ऐसे ठीक नहीं, जहांगीर पता नहीं क्या, हम्म, अशोक बहुत अच्छे, है ना, और वीर सावरकर वीर, मैंने तो बचपन में वीर सावरकर का मेरे पास अमर चित्र कथा था। तो ये जो हिस्टोरियोग्राफी है, ये कोई संघ की हिस्टोरियोग्राफी नहीं है, ये नेशनल मूवमेंट की हिस्टोरियोग्राफी है, नेशनलिस्ट हिस्टोरियोग्राफी हमारे देश में इतिहास लिखने का जो एक आप कह, कह सकते हैं एक ट्रेंड है, और उसी से हमारा आइडेंटिटी, हमारा ये सेंस कि भारत क्या है, उसी से बना है। हाँ, अब आप देखिए कि <clears throat> ये हर वक्त था। आप क्या, शायद मैं गलत अगर ना हो तो आप 2009 में आपका स्कूल, आप स्कूल से पास करके निकले ना 2009 में, 13 साल पहले, तब भी था ये। तो बाहर क्यों नहीं आया उस वक्त? ये क्यों चर्चा हो रही थी कि महंगाई बहुत बढ़ रही है 2010-11 में? आप देखिए कि दुनिया में नौकरियां जा रही है, सब कुछ फेल हो गया है, स्टॉक मार्केट बिल्कुल धस गया है, ये सारा जो ग्रोथ हो रहा था वो ख़त्म हो गया है। हर रो-, हर ड्राइंग रूम में ये बातें होती थी कि मैंने तो मैनेजमेंट पढ़ लिया, एमबीए पढ़ लिया, नौकरी नहीं मिल रही है। तब क्यों ये बातें होती थी? क्योंकि ये बातें जिसको हम पब्लिक डिस्कोर्स कहते हैं, यानी कि जो आम बातें जो पब्लिक में होती है, हाँ, जैसे आज जाके अगर आप किसी पार्टी में जाके साम्यवाद के बारे में बात करने लगे तो लोग हाँ हूँ करके आगे निकल लेंगे। हम्म, उनको इंटरेस्ट नहीं है। तो पब्लिक डिस्कोर्स या उस वक्त क्या चीज़ चर्चे में है ये मीडिया तय करता है। ये मीडिया और अलग अलग इंस्टीट्यूशन तय करते हैं, ये सोशल मीडिया तय करता है। हाँ? कौन सा चीज़ ज़्यादा बढ़ के सामने आएगा ये मीडिया तय करता है और इसमें news मीडिया का रोल सबसे ज़्यादा आया जाए। लेकिन आज इतिहासकार कौन है? अमीश त्रिपाठी। और जो जिन्होंने सावरकर पे किताब लिखा है उनका नाम मैं भूल रहा हूँ। हाँ ऐसे लोग आज इतिहासकार हैं जिनका ना कोई फॉर्मल ट्रेनिंग है, फॉर्मल ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है, ना कोई उन्होंने कभी भी एस्टैब्लिश किया है कि वो जो इतिहास लिखते हैं वो किसी भी सिस्टम के अंदर आता है, कोई भी एकेडमिक सिस्टम इसको पास कर सकता है, कभी नहीं, है ना। लेकिन चैनल में बुला बुला कर ऐसे लोगों से इंटरव्यू लिया जा रहा है कि ज्ञानवापी व्यापी मस्जिद पहले मंदिर था या नहीं, ये फॉरेनर है या इंडियन है, ये सब सवाल पूछे जा रहे हैं इन लोगों से। तो मीडिया चर्चे में लाकर इनको आगे कर रहा है। मेरे प्रोफेसर से थे ज्ञानेंद्र पांडे, काफ़ी नामचीन इतिहासकार थे। जिस दिन बाबरी मस्जिद का ध्वंस हुआ, अगले दिन टाइम्स ऑफ इंडिया में ज्ञान पांडे का फ्रंट पेज पे लेख था, बॉटम पेज का जो लेख था टाइम्स ऑफ इंडिया का, ज्ञान पांडे का था। सबॉल्टर्न स्टडीज ग्रुप एक नामचीन ग्रुप है हिस्ट्री में, हाँ, उसमें ज्ञान पांडे एक फाउंडर मेंबर के तौर पे फाउंडर शुरू से रहे थे, उनका लेख था। आज के डेट पे लेख किसका आएगा? आएगा तो वही अमीश त्रिपाठी, या हो सकता है चेतन भगत। चेतन भगत ज़्यादा दूसरों चीज़ों पे लिखते हैं, या जो वीर सावरकर पे जिन्होंने लिखा है उनका नाम आ जाएगा, है ना। या ऐसे ऐसे लोगों का नाम आएगा जो आज दूसरे तरह के इतिहास लिख रहे हैं, जिस इतिहास का कोई बेसिस, कोई तथ्य में नहीं है। जो तथ्य वो देते हैं वो तथ्य उन्हीं का है, और, और उसको आप आसान आराम से दिखा सकते हैं कि ये असल हिस्टोरिकल एनालिसिस का उसको नहीं पार कर सकता। लेकिन यही लोग बात करते हैं। आज के डेट पे अगर आप देखेंगे, आपने देखा होगा कि लोग कह रहे हैं कि वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट आ गया कि भारत में गरीबी बहुत कम हो गई। अरे वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट जो लिखा है वो तो दो इकोनॉमिस्ट जो हैं वो बिल्कुल सरकार के साथ जुड़े हुए इकोनॉमिस्ट है। वर्ल्ड बैंक में जाके उन्होंने कोई रिपोर्ट लिख दिया होगा, लेकिन इससे वो वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट तो हो नहीं गया ना। तो आप देखिए कि मीडिया किस तरीके से पेश करता है उसको हम सच मानते हैं। मैं एक, एक उदाहरण आपको देता हूं कि जब कोई ब्रेकिंग news होता है, हाँ, और ब्रेकिंग news में हम ऑन करते हैं टीवी में, और टीवी पे तभी तभी का सारा खबर आता है, news आता है, तो क्या होता है कि टीवी में जब हम देखते हैं तो हमें लगता है कि हम वही हैं, हम बिल्कुल लाइव देख रहे हैं, और हम चैनल स्विच करते हैं कि कौन पहले दिखा रहा है, किसके पास लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है।
और हमें लगता है कि टीवी का जो माध्यम है ना, वो माध्यम गायब हो गया है, हम वहाँ पर हैं। जब रिपोर्टर बोलता है आप मेरे पीछे देखिए, हमें लगता है हम वहाँ पे पहुँच गए हैं। तो हमें, आप जानते होंगे कि हम कहते हैं कि सीइंग is believing, मतलब हमने देखा, अपने आँखों से मैंने देखा है, कैसे गलत हो सकता है? हम भूल जाते हैं कि हम आँख से जो देख रहे हैं वो, मैं पिछली बार भी कह रहा था आपको, एक कैमरा का फ्रेम है, कैमरे के फ्रेम से हम देख रहे हैं ना, कैमरा का मैं इधर घुमा दूं तो कुछ हो और हो सकता है। मैं अपने एक केस से बोलता हूं कि मैं आज से 23 साल पहले मैं 1999 का इलेक्शन कवर करने के लिए भिवानी गया था और वहाँ पे मैंने बहुत कम रिपोर्टिंग की है और ये एक केस मैं आपको बोल रहा हूँ। और वहाँ पे हमें स्टोरी को थोड़ा सा उजागर करने के लिए कुछ विजुअल्स अच्छे चाहिए थे और अचानक हमने देखा कि दूर एक लाठीचार्ज हो रहा है। हुँ? तो मैंने तुरंत कैमरा पर्सन को बोला, मैं आगे कैमरा के सामने, आप कैमरा घुमाओ ना, मैं कैमरे के सामने खड़े होके, मैं पीस टू कैमरा कहते हैं, कैमरा पे सीधा बोलना, वो बोलने लगा। हम्म, और जो फुटेज आया वो फुटेज आया, लेकिन हमारे पास कोई साउंड नहीं था कि वो बहुत दूर है लाठीचार्ज। लेकिन अगर आप वो मैं वीडियो में डालता तो आपको लगता अरे वहाँ पे तो बहुत वायलेंस हो रहा था, वहाँ पे मैंने देखा कि भिवानी में तो लाठीचार्ज हुआ, ये नहीं कि एक लाठीचार्ज हुआ है, ठीक है। तो जो हमें मीडिया दिखाता है, specially television media, visual media, video जो शेयर होते हैं यूट्यूब पे, ये हम विश्व, ये हमें लगता है ये सच ही है, ये गलत हो ही नहीं सकता। यही सबसे बड़ा मुद्दा है भाई, आप किस बात की बात कर रहे हैं? और वो मुद्दा चर्चे में आ जाता है। आज के डेट पे टीवी पर देख के, टीवी डिबेट पर देख के लोग अगले दिन जाकर ऑफिस में बातचीत करते हैं, लंच के टाइम किसी ढाबे में बातचीत करते हैं, किसी पार्टी को शाम में बातचीत करते हैं, व्हाट्सएप पे एक्सचेंज करते हैं, वीडियो क्लिप एक्सचेंज करते हैं। और इस सबसे क्या होता है, ये जो पब्लिक डिस्कोर्स जो मैं कह रहा हूँ, सामूहिक चर्चा, पब्लिक जो चर्चा करती, यही बातें सामने आती है। तो आप अगर किसी से बोलेंगे कि अरे आप इस पे क्यों उलझ रहे हैं, इसमें तो ना कोई आपके बेटे की नौकरी नहीं लग रही है, आपको इतना ज़्यादा खर्चा है, आप इस पे क्यों हैं? वो कहेंगे हाँ वो तो है, वो तो हर वक्त रहेगा। आज ये सबसे ज़रूरी है।
महंगाई, बेरोजगारी, ये सब एकदम ऐसे मुद्दे हैं जो रोज प्रभावित कर रहे हैं, लेकिन इनकी कवरेज बहुत छोटी होती है और ज्ञानव्यापी ताजमहल से पूरा अखबार रंग दिया जाता है, पूरा टीवी रंग दिया जाता है। ऐसा मतलब हम ये खबरों का चुनाव कैसे किया जाता है, कैसे बनते हैं ये?
देखिए, किसी भी न्यूज़ रूम में, और मैं भी उस न्यूज़ रूम का पार्ट रहा हूँ, न्यूज़ रूम में हम एक चीज़ को कहते हैं हार्ड news. ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये बदलते हैं, इससे लोगों को फर्क पड़ता है। और सबसे ऊपर जाता है राजनीति और सत्ता।
तो पॉलिटिक्स जो है उसको सबसे ज़्यादा कवर किया जाता है। उसके बाद आता है थोड़ा बहुत business news, international news, national security बहुत बड़ा चीज़ है, वो बहुत बड़ा निकल के आया 2000 हमारे पिछले 20 सालों में। और थोड़ा सा स्पोर्ट्स होता है, ठीक है, ये हमारा कवरेज रहता है। और कभी-कभी सोशल इश्यूज का एक बीच में आप घुस जाएगा, कहीं पे लास्ट पेज पे आ जाएगा या न्यूज़पेपर के बीच में कहीं पे आएगा, है ना। तो इस तरीके से news चूज होता है। और एक चीज़ आप देखिए कि इसके कारण से ज़्यादातर रिपोर्टर जब ज्वाइन करते हैं वो कहते हैं कि मुझे पॉलिटिकल रिपोर्टर बनना है, या कुछ कहते हैं मैंने इकोनॉमिक्स पढ़ा है या वो किया, मैं बिजनेस रिपोर्टर बनूंगा। तो पॉलिटिकल रिपोर्टर बनने की जो, या फॉरेन news कवर करना, इंटरनेशनल सिक्योरिटी, डिफेंस वगैरह कवर करना, यही ज़्यादातर जर्नलिस्ट चाहते हैं कि हम यही करेंगे। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि जब वो रिपोर्टिंग करेंगे इसका तो वो हेडलाइन बन जाएगा, वो टॉप स्टो पांच तीन चार स्टोरी में आ जाएगा और news जब कोई देखेगा तो वो उनका जो आ, क्या कहते हैं, उनका चेहरा टीवी पे आ जाएगा, उनका बाईलाइन फ्रंट पेज पे आ जाएगा, है ना। तो इसके चलते सब वही बनना चाहिए। और जब वो बन जाते हैं रिपोर्टर तो उनका पॉलिटिकल पार्टी हुआ, सरकार हुआ, मिनिस्ट्री हुआ, मिनिस्टर हुआ, उनके साथ एक जोड़ बन जाता है। वो उसी तरीके से देखने लगते हैं, वो सत्ता के नज़र से, राजनीति के नज़र से, कंपनी के नज़र से, उसी नज़रिए से दुनिया को देखने लगते हैं और उनको लगता है यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी इंपॉर्टेंट यही है जो राजनीति में चल रहा है या सत्ता में चल रहा है। और आज के डेट पे जहां पे news चैनल सारे कॉर्पोरेट के हवाले हो चुके हैं, जो पूरे सरकारी दबाव में आ चुके हैं, ऐसे news चैनल में पूरी तरह से ऊपर से दबाव बना हुआ है कि सरकारी और कॉर्पोरेट व्यू ही चलना चाहिए, ठीक है। लेकिन मैं ये नहीं कहता हूं कि ये इसलिए हो रहा है कि ये लोग दलाल है या पैसे खा रहे हैं, नहीं, ये तो हम ऐसे बोलते हैं बातचीत में, उनका नजरिया यही है, यही वो सोचते कि असल चीज है। जिस तरीके से आज आप कह रहे हैं कि महंगाई असल चीज है, वो कहते नहीं महंगाई तो हर जगह हर वक्त होती है, होती है, ऊपर जाती है, नीचे जाती है, पूरे दुनिया में है। अभी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम हिंदू लोगों की अस्मिता क्या है। क्यों अगर मंदिर तोड़े गए हैं तो आज उसके जगह मस्जिद क्यों नहीं तोड़े जाएंगे? ये उनके उनका नजरिया बन गया, क्योंकि वो सत्ताधारियों के नजरिए से हर एक न्यूज रूम में लोग देखते हैं। और इसी तरीके से न्यूज रूम में भी वही जो हमारे दे, देश में या किसी भी देश में जो सत्ता का स्ट्रक्चर है, राजनीति, सरकार, बिजनेस, कंपनी, है ना, इंस्टीट्यूशन, ब्यूरोक्रेसी, वही सत्ता न्यूज रूम में भी एक पावर रिलेशन बना रहता है। पॉलिटिकल रिपोर्टर एंड में जाके बिजनेस पॉलिटिकल रिपोर्टर पॉलिटिकल एडिटर बनता है, फिर मैनेजिंग एडिटर बनता है, एग्जीक्यूटिव एडिटर बनता है, बिजनेस रिपोर्टर बिजनेस चैनल चलाने लगता है, है ना। तो इसी तरीके से उनका नजरिया डिटरमिन करता है क्या चूज हो रहा है। इस वक्त नजरिया सत्ता का है, जो सत्ताधारी हैं और जो ओवरऑल एक आप कह सकते हैं पावर का नजरिया है, वो यही नजरिया है और वही पुश हो रहा है। दस साल पहले जब यूपीए था, यूपीए का जो नजरिया था उसी तरीके से चलता था। जब यूपीए में क्राइसिस आ गया तब नजरिया बदला, नहीं तो वैसे ही चलता था। आपको ये भी देखना पड़ेगा, है ना। तो सत्ता का जो नजरिया है वो ही न्यू मीडिया रेप्लिकेट करता है, उसी को रिपीट करता है, क्योंकि न्यूज रूम में भी उसी का पावर स्ट्रक्चर बना रहता है।
आपसे अंतिम सवाल, आपने इतिहास का भी बहुत ही अच्छे तरीके से अध्ययन किया है, तो आपसे मैं अगर मैं सवाल पूछूं कि ये आर्थिक असमानता की खाई है, बहुत बड़ी खाई है, और हम ये भी देखते हैं कि बहुत बड़ी आबादी ऐसी मिल जाएगी जो न्यूनतम मजदूरी से कम जिसको पैसा मिलता है, गरिमापूर्ण जीवन जी नहीं पाती है, लेकिन ये सारे चीज उसके पढ़ाई को, उसके दवाई को, उसके परिवार को, सबको प्रभावित करते हैं पर डे। लेकिन जो उसका अतीत का नशा है कि वो सबसे बड़ा देश था, वो हिंदू राष्ट्र था, वो विश्व गुरु था, सोने की चिड़िया था, उसको बर्बाद कर दिया गया, ये जो नशा है, ये नशा कभी खत्म भी होगा? आर्थिक नीतियां कभी ऊपर आएंगी?
देखिए, इसको नशा मैं नहीं कहूँगा, इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि हम जब कभी भी हमारा जो आर्थिक संपर्क है अर्थनीति से, ठीक है, और इसको मैं जानबूझ के इस तरीके से कह रहा हूँ कि हम हर रोज़ जाते काम पे जाते, हम्म, आप जाते काम पे, आपको आपका लक है कि आप ऐसा काम करते हैं जो आपको पसंद है, ठीक है। आ, बहुत लोग हैं जिनके लिए ये वो नहीं है, वो कहते हैं कि भैया ये तो रोज़गार है, रोज़ी रोटी है, ऑफिस में जाते हैं, कुछ काम करते हैं, वापस आ जाते हैं, हाँ, उसका पैसा मिलता है, ये इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट है कि मैं क्या हूँ, हाँ, मैं मेरा मेरा शुगर कितना है, मेरा बीपी कितना है। डॉक्टर बोलते हैं कि बीपी बहुत ज़्यादा है, थोड़ा कुछ आप वो कीजिए, थोड़ा सा धार्मिक होइए, मेडिटेशन कीजिए। और जैसे वो करते हैं, ये करते हैं, उनका ध्यान जाता है कि मैं कौन हूँ। अगर मैं ठीक से अंग्रेजी नहीं बोलता हूँ तो लोग मुझे मेरी तरफ हंसते हैं। अगर मैं कहीं पे जाके मेरा मैं वो नहीं दिखता हूँ तो मैं फाइव स्टार होटल में खाना ऑर्डर करता हूँ तो वेटर मुझे साथ उस तरीके से बात नहीं करता है जिस तरीके से मेरे दोस्त के साथ बात करता है जो सूट बूट पहन के आया हुआ है। तो इसमें उनके दिमाग में होता है कि मेरा जो सत, मेरा जो आइडेंटिटी है उसको क्यों रिस्पेक्ट नहीं मिल रहा है, और इसका रिस्पेक्ट इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि हमारे इतिहास में जो हुआ है इसके चलते नहीं मिल रहा है, क्योंकि हमारे देश में जो हुआ है इसके चलते मैं जो हिंदी बोलता हूँ ये नहीं, इसको मान्यता नहीं मिलती पूरी तरीके से, अंग्रेजी वाले आगे निकल चुके हैं। ये अंग्रेजी वाले सारे हैं जो यूरोपीय जो कल्चर है उसको यहाँ पे लाए हैं, सेक्युलरवाद, ये सब बकवास है। तो एक तरह एक बिसात बनी हुई है गुस्से की, ह्यूमिलिएशन की, उसके ऊपर डाला जा रहा है राजनीतिक तौर पे कि इसका कारण क्या है, और उसी को स्प्रेड कर रहा है मीडिया, सोशल मीडिया। उसके अलग भी, उसका अलग भी स्प्रेड हो सकता है। तो गुस्सा जब होता है उस तरह उससे एक ये वामपंथ की तरफ भी जा सकता है, लिबरलिज्म की तरफ भी जा सकता है, और दक्षिणपंथी भी आदमी बन सकता है। बिसात वही है, गुस्सा वही है। याद कीजिए कि जब लोगों में वो जर्मनी में गुस्सा था कि लड़ा नौकरी नहीं है या inflation बहुत ज़्यादा है, महंगाई बहुत, उन्होंने क्या किया, वो नाजी पार्टी की तरफ चले गए ना। लेकिन वो नाजी पार्टी आगे कैसे आया? क्योंकि सत्ता ने उसको पुश किया, मीडिया ने उसको पुश किया, उस वक्त न्यूज़पेपर में पुश किया, प्ले राइट्स ने पुश किया, ठीक है। तो ये जो चक्कर है, बिसात जो है वो इकोनॉमिक हो सकता है, लेकिन आइडेंटिटी की लड़ाई, गुस्से की लड़ाई, वो किस तरफ जाती है, उसको किस तरह का एक फिल्टर में डाला जाता है, वो पब्लिक डिस्कोर्स से तैयार होता है। वो मीडिया, उसका रोल, मीडिया का रोल उसमें बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहता है।
अपमान और गुस्से की जमीन है और उस पर नफरत का बीज डाला जा रहा है। शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। अगर आपको हमारी खबरें ठीक लगती हैं तो हमारे Website को लाइक कीजिए, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, हमारे ट्विटर पेज को लाइक कीजिए और अगर आप हम, हमारे वीडियो को पसंद करते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।